दोस्तों वर्ल्ड कप 2023 का Schedule आ चुका है, लेकिन अमूमन यही होता है कि एसीसी वर्ल्ड कप 2023 के Schedule से पहले ही अगर दोनों मामले आगे पीछे होते हैं तो पहले ही रिलीज कर देती है, यानी कि Asia Cup 2023 का Schedule पहले ही आ जाता है वर्ल्ड कप 2023 से। लेकिन देरी क्यों हो रही है, मैं आपको बताता हूँ। देरी इसलिए हो रही है और देरी का कारण क्या है। देरी का कारण है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, यानी कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की वजह से, PCB की वजह से Asia Cup 2023 के Schedule आने में देरी हो रही है। इसकी वजह सबसे बड़ी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है, क्योंकि जो उनके आगामी यानी कि होने वाले PCB के चेयरमैन हैं Zaka Ashraf, वो अभी तक कुर्सी पे पूरी तरीके से बैठे ही नहीं है और बातें बहुत बड़ी बड़ी कर रहे हैं। और जैसे कि उन्होंने अभी कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि सबसे पहला मेरा पॉइंट यही है कि जो पाकिस्तान में Asia Cup 2023 होना है उसको पूरे तरीके से पाकिस्तान में ही कराया जाए, क्योंकि एसीसी जो कि पूरा यहाँ पर एशिया में जो क्रिकेट हो रहा है उसको गवर्न कर रही है, उसको देख रही है, उसके मुताबिक वहाँ पर ही यानी कि पाकिस्तान में ही यहाँ पर मेज़बानी होनी चाहिए Asia Cup 2023 की, तो और कहीं कराना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इस वजह से पाकिस्तान में ही हो। तो और भी ज़्यादा कानूनी कारणों के पीछे या कह सकते हैं उनके बीच में फंस के यहाँ पर इस वजह से वो अपनी गद्दी अभी तक ले नहीं पाया और इसी वजह से कहीं ना कहीं Asia Cup 2023 का Schedule आने में देरी हो रही है। जाहिर सी बात है, यानी कि आप देखें कि यहाँ पर PCB के जो चेयरमैन है वो अभी तक अपनी गद्दी पे ही नहीं बैठे, तो डिसीजन किसको बताया जाएगा, किसके साथ डिसीजन लिया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान भी अब एक अहम हिस्सा है एशिया का और बाकी सारी जो है कंट्रीज़ भी हैं एशिया की, पर लेकिन जब इंडिया और पाकिस्तान की बात आ जाती है तो यहाँ पर मुद्दे यानी कि हर बात यहाँ पर गर्मा गर्म हो जाती है। लेकिन वही बात है, जब आप पूरे तरीके से ठोस तरीके से आप गद्दी पे नहीं बैठे तो आप कैसे डिसीजन लेने के लिए वायबल हो या कह सकते कैसे डिसीजन ले सकते हो, यही सारा मुद्दा है। अगर मैं आपको कुछ दिन पहले की बात याद कराऊं, यानी कि जो Zaka Ashraf ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, उन्होंने बोला कि पहला पॉइंट ये है कि मैंने पहले ही हाइब्रिड मॉडल को अस्वीकार कर दिया था क्योंकि मैं इससे सहमत नहीं हूं। एशिया क्रिकेट परिषद के बोर्ड ने फैसला लिया था कि इसे पाकिस्तान में आयोजित किया जाना चाहिए, फिर हमें इसकी मेज़बानी करनी चाहिए। मैंने बताया था अभी आपको कि एसीसी ने जो है होस्टिंग राइट्स यहाँ पर दिए थे 2023 Asia Cup के पाकिस्तान को, तो वहीं होना चाहिए, ऐसा कहा Zaka Ashraf ने। और उन्होंने पूरे तरीके से अस्वीकार कर लिया कि जो हाइब्रिड मॉडल को पूरे तरीके से अस्वीकार कर लिया। लेकिन जो हाइब्रिड मॉडल था उसके बारे में अगर आप ध्यान हो आपको, तो जो आ, उनके पुराने यहाँ पर जो चीफ थे, यानी कि जो PCB के चेयरमैन थे नजम सेठी, उनका ही यानी कि उन्होंने ही अनुरोध किया था कि कम से कम हाइब्रिड मॉडल तो एक्सेप्ट कर लिया जाए। यानी कि सबसे पहले न्यूट्रल वेन्यू की बात आई थी, फिर उसके बाद यहाँ पर एसीसी और बीसीसीआई एक मुद्दे पे आए कि चार मैच पाकिस्तान में और बाकी के नौ मुकाबले श्रीलंका में, तो ये पूरे तरीके से डिसाइड हो गया था। फिर अड़ंगी डालने का क्या मतलब जब आप कुर्सी पर ठीक से नहीं बैठे हो अभी तक और कानूनी कानूनी जो कारण है उसकी वजह से आप बैठ ही नहीं पा रहे हो और आप कोई डिसीजन ले ही नहीं सकते जब तक आप कुछ कुर्सी पे बैठ नहीं जाओगे, तो तो फिर उस ये अस्वीकार करना ना अस्वीकार करना ये सब जो है आ, कहीं ना कहीं दिक्कतों की बात रह जाती है। लेकिन जो बीसीसीआई की तरफ से बयान आया है, बहुत बड़ा बयान आया है, उसके बारे में यहाँ पर मैं बताता हूँ। वो ये है कि हाइब्रिड आयोजना को बदलने का कोई सवाल ही नहीं है। यानी कि हाइब्रिड जो मॉडल है जो कि एसीसी ने डिसाइड किया बीसीसीआई के साथ मिलके कि चार मैचों जो है वहाँ पर खेले जाएंगे पाकिस्तान में और बाकी के नौ मुकाबले श्रीलंका में, ऐसे करके तेरह मैचों का asia cup पूरे तरीके से हो जाएगा। तो हाइब्रिड मॉडल को बदलने का कोई सवाल ही नहीं है जो एसीसी ने बनाया है। बाद में ये मत भूलिए कि PCB ने ही हाइब्रिड मॉडल का अनुरोध किया था, जो नजम सेठी ने जो है शुरुआत में अनुरोध किया था। अब वो खैर अब तो गद्दी पर नहीं है वो, लेकिन Zaka Ashraf के पास अभी फ़िलहाल यहाँ पर कोई हक नहीं है गद्दी में बैठने से पहले किसी भी चीज़ का डिसीजन लेने का। आ, वो हर नए अध्यक्ष के साथ रुख बदल सकते हैं, लेकिन ये एक व्यक्ति की इच्छा पर काम नहीं कर सकता है। यानी कि नया अध्यक्ष आएगा तो वो अपने डिसीजन लेगा, उसका नया मूड होगा और मूड के हिसाब से यहाँ पर एसीसी या कोई भी गवर्निंग बॉडी जो एक क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी हो वो नहीं बदल सकती आपके मूड के हिसाब से बिल्कुल भी। और उन्होंने कहा इसमें लॉजिस्टिक्स, ब्रॉडकास्टर समेत अन्य चीज़ें शामिल हैं। जाहिर सी बात है, asia cup टूर्नामेंट हो रहा है और उसमें इंडिया पर से पाकिस्तान हो, चाहे एक बार हो चाहे दो बार हो, इतने सारे ब्रॉडकास्टर्स इन्वॉल्व होंगे, लॉजिस्टिक्स हर एक चीज़ इन्वॉल्व होगी, छोटी से छोटी चीज़ बहुत ज़्यादा महंगी आती है। आपको पता ही है कि कितने ज़्यादा यहाँ पर ब्रॉडकास्टिंग राइट्स मिलते हैं, कितने महंगे मिलते हैं, कितने करोड़ों में मिलते हैं। तो वो सब चीज़ें डिसाइडेड है, वो सब चीज़ें इन्वॉल्व हो चुकी है। तो उस मामले में अब यहाँ पर हाइब्रिड मॉडल को ना मानना ऐसा हो ही नहीं सकता पाकिस्तान के लिए। यहाँ पर उनको पूरे तरीके से हर चीज़ से मानना पड़ेगा। वर्ल्ड कप के दौरान भी इन्होंने, यानी कि वर्ल्ड कप का Schedule आया उसके बाद भी इन्होंने अपनी गवर्नमेंट को इन्वॉल्व किया, जबकि पता रहता है एफटीपी में यानी फ्यूचर टूर प्लान में कि जो वर्ल्ड कप 2023 होगा वो इस बारी भारत में होगा, तो सरकारों को पहले से ही बात कर लेनी चाहिए थी अपने जो है अपने बोर्ड से। तो यही सब था कि बीसीसीआई ने साफ तौर पे बोल दिया कि आपके मूड के हिसाब से यहाँ पर कोई गवर्निंग बॉडी नहीं चलती और अस्वीकार कर दिया पूरे तरीके से जो उनका कहना था, यानी Zaka Ashraf का, कि मैं अस्वीकार करता हूँ, मैं मानता ही नहीं इस हाइब्रिड मॉडल को। तो आपकी क्या राय है इस बारे में? क्या बीसीसीआई ने बिल्कुल ठीक किया है? ये बीसीसीआई का बिल्कुल ठीक बयान है, मेरी तरफ से बिल्कुल ठीक बयान है और मुझे लगता है कि जो पाकिस्तान में जो क्रिकेट एक्सपर्ट्स हैं वो भी यही मानते होंगे। और बाकी आगे आने वाली जो अपडेट्स होंगे हम आपको ज़रूर देंगे। फिलहाल अभी के लिए इस पेशकश में इतना ही।